देखिए, भारत की तरफ से काफ़ी ज़ोर से जवाब जा रहा है अमेरिका की अमेरिका की ओर, स्पेशली बांग्लादेश के इशू।
इंडिया अमेरिका की अब नहीं सुनने वाला। मैंने अगले दिन भी आपको एक चीज कही थी कि इंडिया के पास इतनी चॉइसेस हैं।
तो रजीम चेंज के बारे में जो एक नैरेटिव है भारत की तरफ से, वो बहुत स्ट्रांगली अमेरिका की तरफ जा रहा है। इसको देख के वेस्टर्न एफिलिएटेड मीडिया, जो जो पश्चिमी मीडिया है, उसकी तरफ से बड़े ज़बरदस्त आर्टिकल्स आ रहे हैं। यहाँ तक कि मोदी साहब को एक डिसइंफॉर्मेशन स्पेशलिस्ट तक करार दिया गया है।
पीएम मोदी ने हिंसा और लोकतंत्र पर ही अमेरिका को घसीट दिया।
अब देखिए, ये यही चीज़ ये अपने कंट्रीज में भी करते हैं, किस तरह से इन्होंने बाइडन को एक रात में कर दिया। 19 घंटे पहले बाइडन के वो चिट्ठी भेजने के 19 घंटे पहले जो बाइडन का अपना ट्वीट था, I will fight and I will fight to win, ठीक है, 19 घंटे में जो बाइडन को फोन गए, वहां बोला गया कि भाई साहब या तो आप हटिए या फिर आपके ऊपर 25 अमेंडमेंट जो है, ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है अमेरिका का, उसको लगा के आपको हटाया जाएगा।
ये लिख रहे हैं कि जो अमेरिका की डेमोक्रेसी है वो क्राइसिस में है।
असल में तो जो प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो ट्रिप था रशिया के अंदर, उस पे बहुत ज्यादा फील किया गया है अमेरिका के अंदर, और Narendra Modi जो है वो जाके पुतिन से जफ्फी डाल रहे हैं। ये कैसे मुमकिन हो सकता है?
अभी देखिए, भारत पीछे नहीं हट रहा। भारत बोल रहा है ठीक है तुम जो मर्जी करते रहो, लेकिन ये जो नैरेटिव है, ये जो एक सच्चाई है जिसको हम पूरी दुनिया के सामने रख रहे हैं कि हिंदुओं के साथ वहां पर जेनोसाइड हो रहा है, हो रहा है और हो रहा है, there is no question about it. ये चीज पे भारत अटका हुआ है और भारत ये भी अटका हुआ है बोलने के लिए कि साहब इसके अंदर फॉरेन हैंड है। देखिए, भारत की तरफ से काफी जोर से जवाब जा रहा है अमेरिका की अमेरिका की ओर, स्पेशली बांग्लादेश के इशू में। और बांग्लादेश के इशू के बाद कुछ ऐसा दिखता है कि कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा नैरेटिव बदला है। देखता हूं कि देखिए, भारत से जो नैरेटिव जा रहा है वो बड़ा क्लियर है कि भैया ये तो रजीम चेंज किया गया है। एंड पहले तो देखिए हमारे टीवी एंकर्स और इन, इन लोगों को भी कुछ इतना आइडिया था नहीं, तो जो भी आके कुछ चाइना चाइना बोल देता था उसकी सुन लेते थे। अब जाके खुले में लोग बोलना शुरू हो गए कि ये अमेरिका का हाथ है और इसके अंदर गहरे राज्य की पूरी तरह से चाल दिखती है। तो रजीम चेंज के बारे में जो एक नैरेटिव है भारत की तरफ से, वो बहुत स्ट्रांगली अमेरिका की तरफ जा रहा है। इसको देख के वेस्टर्न एफिलिएटेड मीडिया, जो जो पश्चिमी मीडिया है, उसकी तरफ से बड़े जबरदस्त आर्टिकल्स आ रहे हैं। यहाँ तक कि मोदी साहब को एक डिसइंफॉर्मेशन स्पेशलिस्ट तक करार दिया गया है। यहाँ पर ये लोग मोदी साहब के बेसिकली जो उनकी उनकी जो स्पीचेस थी ड्यूरिंग द इलेक्शंस, उनको ये कम्युनल और इन तरह की चीजें बोल रहे हैं कि ये भैया हिंदू नेशनलिज्म की तरफ जा रहे हैं, तभी ये बांग्लादेश में हिंदू हिंदू का नैरेटिव चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये पिछले तीन दिन से मैं ये देख रहा हूँ कि वेस्टर्न मीडिया का एक पूरी तरह से मोदी साहब के ऊपर टारगेटेड अटैक है कि साहब आप हो कम्युनल।
दूसरी तरफ से एक और इनका ये जो एक और ट्रेंड चल रहा है वेस्टर्न मीडिया का, जहां पर अल जजीरा, एशिया निकी, डिप्लोमेट, इन इन जगहों के अंदर ये चीजें निकल रही है कि भाई ये जो मिस इन्फॉर्मेशन भारत फैला रहा है about regime change in Bangladesh, ये एकदम बोगस है, इसके अंदर कोई दम नहीं है और ये चीज भारत का एक प्रोपेगेंडा है। और यहाँ तक कि बांग्लादेश को एक विक्टिम कार्ड की तरह दिया जा रहा है कि सिर्फ बेचारा बांग्लादेश भारत के नैरेटिव अटैक्स और भारत के प्रोपेगेंडा अटैक्स के बीच में बेचारा बांग्लादेश फंसा हुआ है। यहाँ पर वेस्टर्न एनालिस्ट को देखें तो उनका एक एक डेरिक ग्रॉसमन करके हैं, उन्होंने तो यहाँ तक लिख दिया कि Bangladesh now has a secular anti authoritarians as leader. Secular है, एंटी अथॉरिटेरियन है, इनके कैबिनेट के अंदर एक जमाती बैठा है, उसको बोलते हैं भाई एंटी सेक्युलर आदमी, और एंटी अथॉरिटेरियन यहाँ पर है कि आप ये देख लीजिए कि साहब अपने ही केस अपने आप अपने ऊपर ही उड़ा देते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज को उड़ा देते हैं, और यहाँ पर जो प्रोग्राम चल रहा है हिंदुओं के अगेंस्ट में वो अथॉरिटेरियन और ये इस्लामिस्ट नहीं है तो पता नहीं क्या है। ठीक है, उसके बाद कहते हैं these groups of students are not Islamist really. <clears throat> मंदिर तोड़े जा रहे हैं वहां पर, लेकिन इनको वो चीजें दिखती नहीं है। And they are also not definitely Awami League leaders. Obviously Awami League के लीडर्स नहीं है, अवामी लीग के लीडर्स को तो उल्टा टांग रहे हो ब्रिजेस में से। ठीक है, so they represent a third kind of democratic force in the country कहते हैं, डेमोक्रेटिक फोर्स है ये। ठीक है, एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, जो मर्जी कह लीजिए, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, वो उसको आपने हटाया, एक टट्टू को ऊपर से बिठाया और आप बोलते हो कि ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। अब देखिए ये यही चीज ये अपने कंट्रीज में भी करते हैं, किस तरह से इन्होंने बाइडन को एक रात में कर दिया। 19 घंटे पहले बाइडन के वो चिट्ठी भेजने के 19 घंटे पहले जो बाइडन का अपना ट्वीट था, I will fight and I will fight to win. ठीक है, 19 घंटे में <clears throat> जो बाइडन को फोन गए, वहां बोला गया कि भाई साहब या तो आप हटिए या फिर आपके ऊपर 25 अमेंडमेंट जो है, ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है अमेरिका का, उसको लगा के आपको हटाया जाएगा। तो ये अपनी कंट्रीज में भी यही करते हैं और यहाँ पर भी बांग्लादेश में भी यही कर रहे हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं उसको जस्टिफाई करनी, नहीं यार हमारी कंट्री तो बेस्ट डेमोक्रेसी है, हमने यही चीज बांग्लादेश में अब देखो एकदम बेस्ट डेमोक्रेसी है, बढ़िया है, एकदम बढ़िया है। अब बढ़िया क्यों है? क्योंकि यूनुस बैठा है वहां पर, यूनुस की इतनी हालत खराब हो रखी है ये पूरे भारत के प्रेशर के चक्कर में कि उसको मंदिर में जाके खड़ा होना पड़ गया। कल परसों में एक स्टेटमेंट बोलता है अगर आप हिंदुओं को मारना बंद नहीं करोगे तो मैं रिजाइन कर दूंगा। ये तो इनकी हालत है। ठीक है, उसके बाद देखिए आप पांच तारीख का जो कू हुआ वो हुआ, there is something, there is no deniance in that fact. उसके बारे में काफी नैरेटिव चलता है, जिसके बारे में कल दोपहर में मैंने पूरी बात करी थी कि प्रीवियसली देखिए जब ये इलेक्शंस हुए थे इसी तरह की चीज हमको देखने को मिली थी, millions and millions of dollars were spent defaming Modi. अब मोदी साहब को तो जो मर्जी बोलते रहो, लेकिन डिफेमिंग हिंदू रिलीजन को बहुत तरह से इन लोगों ने करने की बहुत ज्यादा कोशिश करी है, जहां पर हिंदू नेशनलिज्म और एक हिंदुत्व को एक ऐसा एंगल देने की कोशिश करी है कि भाई आप समझ नहीं पाएंगे, आपको समझ में आएगा ही नहीं कि ये कहां से उठाते हैं चीजें।
ठीक है? तो ये भी इन लोगों ने पूरा करा। एनजीओज हैं जितने भी, ओपन सोसाइटी फाउंडेशन हमारे जॉर्जी भाई भाई की जॉर्जी भाई की, ठीक है, हेनरी फोर्ड फाउंडेशन है, बहुत सारी फाउंडेशन है, ओमदियार नेटवर्क्स हैं, ये कितने सारे नेटवर्क्स हैं जो इन चीजों के पीछे पड़े रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने हिंडनबर्ग ने रिपोर्ट निकाली। अब देखिए ये हिंडनबर्ग का गड़बड़ हो गया इनकी तरफ से। हिंडनबर्ग मेरे हिसाब से इन्होंने जो सैटरडे रात को निकाली, संडे को तो पूरी तरह से गवर्नमेंट ने काउंटर अटैक करा, लोगों ने काउंटर अटैक करा, मंडे को मार्केट पूरी फ्लैट हो गई। चक्कर क्या था, जो पार्लियामेंट था वो मंडे या ट्यूसडे को बंद होना था। I think government को कुछ पता चल गया और उन्होंने फ्राइडे को ही पार्लियामेंट ठप कर दिया, तो पार्लियामेंट का सेशन खत्म। इनका चक्कर क्या था, पार्लियामेंट के अंदर जोर से एक आवाज उठाई जाए, क्योंकि सड़क पे तो इनकी कोई सुनता नहीं है आजकल, ठीक है, लोग इकट्ठे करने में प्रॉब्लम हो रहे हैं इनको, तो कहीं ना कहीं पार्लियामेंट में ही कोई आवाज उठाई जाए, कुछ करा जाए, कुछ मोशन वोशन लेके आया जाए, लेकिन वो भी विफल हो गया। मार्केट्स ने जिस तरह से रिस्पॉन्ड करा उस चीज को, वो भी खत्म हो गया। अभी देखिए भारत पीछे नहीं हट रहा, भारत बोल रहा है ठीक है तुम जो मर्जी करते रहो, लेकिन ये जो नैरेटिव है, ये जो एक सच्चाई है जिसको हम पूरी दुनिया के सामने रख रहे हैं कि हिंदुओं के साथ वहां पर जेनोसाइड हो रहा है, हो रहा है और हो रहा है, there is no question about it. ये चीज पे भारत अटका हुआ है और भारत ये भी अटका हुआ है बोलने के लिए कि साहब इसके अंदर फॉरेन हैंड है। एमईए का अपना स्टेटमेंट है कि जहां पर उन्होंने बोला है कि साहब हम देख रहे हैं, हमको पता है फॉरेन इंटरफेरेंस हुई है बांग्लादेश में जो भी इंसिडेंट्स हुए हैं। मोदी साहब ने कल रेड फोर्ट के अंदर बोल दिया कि साहब दुनिया वालों को मैं बता देता हूं कि भैया आप जितनी मर्जी कोशिश कर लो, हम हटने वाले नहीं है, हमको जो करना है हम करते रहेंगे। यहाँ तक कि कल परसों में स्टेट डिपार्टमेंट को, एक्चुअली रोज ही स्टेट डिपार्टमेंट को इसके बारे में सवाल आ रहे हैं। परसों में एक सवाल आया कि भाई शेख हसीना ने बोला ये आइलैंड शाइलैंड का आपका क्या कहना है, कहते हैं जी हमारी कोई कमेंट नहीं है। कल पूछा गया कि भाई एक बड़ा नैरेटिव चल रहा है कि आपका, आपके चक्कर के अंदर ये रिजीम चेंज हुई है, कहते हैं भाई this claim is laughable. चक्कर क्या है, लाफेबल लूफेबल तो आप जो मर्जी बोल लो, बट चक्कर ये है कि साहब इतना सब कुछ करके यहाँ से जो नैरेटिव चल रहा है, यहाँ से जो हार्डकोर एक पुशबैक आपको मिल रहा है, वो आपके अभी घर में घुस के आपको काट रहा है, ठीक है। Countless Hindu organisations in America have stood up और काफी हद तक वहां पर एक मूवमेंट चल रही है, ठीक है। तो एक लॉबिंग भी चलेगी और कहीं ना कहीं मैं तो यहाँ पर रिक्वेस्ट करूंगा डायस्पोरा वाले लोगों को कि साहब आप you are one of the richest communities in America, आप इनको पैसे देना बंद करिए, आप अपने पैसे की वैल्यू इनको जरा दिखाइए, एकजुट होके अपने पैसे की वैल्यू दिखाइए, क्योंकि अगर आप जैसे लोग इनको फंडिंग नहीं करेंगे ये जमीन पे आके गिर जाएंगे।